प्रिप्रित किये जाएंगे और अभियान एक मास्क अनेग जिंद्गियों को लेकर सुभारम किया गया जो एक अगर्स से पंद्रा अगर्स तक निरंतर चलता रहेगा वहीं सहर के वेपारियों ने भी बढ़ चलकर मास्क बैंको दान सरूप दिये जो अब जरूत मंदों को वित्रित किये जाएंगे हमारे सामवादाता सौथ सिद्गी की रिपोर्ट कुल मलाकल कितनी कारवाई हो गई है अभी तह और लगातार कितने दिनों तो कारवाई जा दिए देखी कारवाई तो लगातार जब तक जारी रहेगी अभी जब तक कि हम सब मास्क पहनने के लिए एक आदतन न हो जाएं मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है मेरा सभी सम्मानी नागरिकों से अनुरूर है मास्क पहन करी घर से बाहर निकले अपनी बच्चों को भी यह आदर डाले और बिना मास्क बिल्कुल भी घर से बाहर निकले जिस तरह से चालान कारवाई की जा रही है नहल क्या ब्यापारि की जारी है निगरपाली का दौरा की गई है चालानी कारवाई दубли में जाघ कि आठी इलगा ने इस यब खस्वर पे रशी के लिए उनका दुकान को विलगोटे गया और मेरे साथ से कुछ पृतिसा सुधार आया है यह कारवाई से लेकर अभी भी हमको बहुत ज्याब रुटा है कि यह वस्यखता है और यह मेरा ही कम्हों के हम सबी दूसरे को जागर करें अकिला फ्रसासन का ही यह कार नहीं है हम और हम में जागने करेंगे तो दिश्चित तोर करें हम को रहना से जीट पाता है बत्रियत को लेगर बताएं आधर ने हमारे सियन साथ सिप्रा सिंगर जोपान की मंसा अनुसा है अधर सहर में मास्क बैंक का उटगाटन किया गया है नगरपारी दवरिशन के पार इसमें प्री मास्क उपलब थे मैं जनता से निवेदन करना चाहती है कि आप ये मास्क लें लेकिन आप हमेशा मास्क लगा के रहें सोसल डिस्टेंस का पालन करें और हातों को सैने का इस करें यह हमें कोरोना वाइरस से लड़ने के लिए अध्यान आश्चन है इसके में मास्क इसमें हमारे कई दानदाताओं ने आंगे बढ़के उसमें मास्क दान करें और ये बैंक लगाता चलेगा देखने में आना है कि कॉरोना को लेके काफी समय हो गया है और आप प्रिशाशन भी है और आपने भी करीमन कई मार्ग सेनेटाइजर और शाबन से लेके तमाम चीज़ आमेगरी बाटी है दोरे की हैं आज कारेले खुलने का क्या मतलब कारेले हमारे आदर्निय सिवरा सिंगी चुहान की मंद्शा है कि एक बैंक होना चाहिए इसके लिए ये सहर में खुला है और कहीं न कहीं भाई सबको लगा होगा क्योंकि लोग समझ ही नहीं पा रहे हैं आप रस्ते में देखते होएंगे कई लोग आपको बिना मास्क के लेकिन लोग ये चीज़ समझने तयार नहीं है कि बिना मास्क के रहने में हमारी जिन्दगी करते हैं मैं तो आज जोड़कर हर व्यक्ति से निवेदन करूगी कि बिना मास्क के घर के बाहर ना निकले और अगर आपको मास्क नहीं लगाना है तो आप प्रपय घर पे रहें कि बिना मास्क